नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं corpbiz, मैं हूं Narendra Kumar. आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वो है reassessment under section 148 of income tax act. आप सब में से जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, बड़ी संख्या में लोगों को ये नोटिस आई होगी जिसमें आपके पुराने सालों का जो तीन साल, पाँच साल, छः साल तक के रिकॉर्ड्स जो है मांगे गए हैं इसमें, और उनका री Assessment किया गया। चाहे आपका स्क्रूटनी Assessment क्लियर भी हो गया होगा पहले या नॉर्मल Assessment भी क्लियर हो गया होगा, तब भी ये नोटिस आ रहे हैं लोगों के पास। बड़ी संख्या में नोटिस आया तो हमने डिसाइड किया कि क्यों ना इस पर एक वीडियो बनाया जाए। आप सब जानते हैं, अगर आप नहीं जानते हैं तो जान लीजिए कि सेक्शन जो ये 148 आया है, ये बजट 2021 में इसको इंट्रोड्यूस करा गया और उसके बाद बड़ी संख्या में जो है नोटिसेज मिले हैं एसएससी को, कंपनीज को मिले हैं, और इनकम टैक्स के जो ऑफिसर हैं वो सब अब इस पे प्रोसीडिंग्स कर रहे हैं। जो 148 का जो प्रोसीडिंग है वो प्रोसीडिंग आपका जनरली इंफॉर्मेशन के आधार पर होता है। इनकम टैक्स को ऐसा लगता है कि या तो आपने कोई Income Escape किया है, इनकम सरकार को नहीं बताई है, या आपके आईटीआर का जो इंफॉर्मेशन है, जो Income Tax return का जो इंफॉर्मेशन है, वो जो उनके पास थर्ड पार्टी से इंफॉर्मेशन आई है, जैसे कि आपने प्रॉपर्टी सेल परचेज करी हो, एडजस्टमेंट, वो कैपिटल गेन आपने नहीं दिखाया हो, और हो सकता है कि आपके अकाउंट में हेवी कैश डिपॉजिट हुआ हो, या कोई ऐसा एक्सपेंस जो आपके बुक्स में आपने जो एक्सपेंस किया हुआ है उस एसएससी का, जिससे आपने जो आपका वेंडर सप्लायर जो भी है उसके यहाँ इनकम टैक्स का सर्वे या रेड हुआ हो, वैसे केसेस में Income Tax Department को ऐसा लगता है कि आपने टैक्स की चोरी की है और टैक्स की चोरी के आधार पर ही वो Section 148A का आपको नोटिस भेजते हैं। और जो टाइमलाइन इसके लिए डिसाइड की गई है कि अगर Income Tax Department को लगता है कि आपने कोई भी चोरी करी है, कोई भी अमाउंट किया है, चाहे पच्चीस हज़ार रुपये का भी उनको लगता है कि ये है, तो तीन साल के अंदर आपका केस खोला जा सकता है। और ध्यान दीजिए कि कम से कम अगर आपने पचास लाख रुपए का उनको लगता है गड़बड़ी करी है, जैसे आपने घर खरीदा, आपने अपने आईटीआर में रिपोर्ट नहीं किया, बेशक वो घर आपने लोन लेके खरीदा हो, लेकिन आईटीआर में आपने रिपोर्ट नहीं किया या आपसे रह गया, या आपने आईटीआर फाइल ही नहीं किया, वैसे केसेज में Section 148 का प्रोसीडिंग्स आपके ऊपर जो है ऑन हो जाता है और department उस पर काम करना शुरू कर देती है। जब भी आपके पास Section 148 का जो department नोटिस करेगा, अगर Income Tax Department लगेगा कि आपने कोई टैक्स की चोरी करी है, तो उस केस में इसको Reopen किया जाता है। Department को ऐसा लगता है कि आपने इनकम को अंडर रिपोर्ट किया है और आपने जानबूझ करके अपने returns में, अपने रिकॉर्ड्स में थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन को आपने इंडिकेट नहीं किया है। और इसके लिए इस, अगर आपको जब भी ऐसे नोटिस आएंगे तो आपको सात दिन से तीस दिन तक का टाइम दिया जाएगा। इन जनरल आपको सात दिन का ही टाइम मिलता है और सात दिन में ही आपको इसका रिप्लाई करना होगा। अगर रिप्लाई में क्या है, एकदम प्रिसाइज रिप्लाई करनी है, जो जो सवाल आपसे पूछा जा रहा है उतना ही रिप्लाई आपको करनी है और department को बताना होगा कि आपने आपके ऊपर ये प्रोसीडिंग क्यों ड्रॉप करी जानी चाहिए, क्या आपके पास एविडेंस है इससे रिलेटेड, वो सारे डिटेल्स आपको पॉइंट वाइज एनालिसिस करके आपको उसका रिप्लाई करना है। क्योंकि आगे का जो प्रोसेस है वो है ऐसा कि ये पूरा फेसलेस हो जाएगा। तो आपके पास एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि Section 148 के नोटिस में आप इसको रिप्लाई करके आप चाहे तो अगर आप असेसिंग ऑफिसर को सेटिस्फाई करते हैं तो आपका प्रोसीडिंग ड्रॉप हो सकता है। ध्यान दीजिए, ये नोटिस का जो प्रोसीडिंग है ये ऑफलाइन है, मतलब आपका जो वार्ड है, जो जहाँ भी आपकी जहाँ भी आपका पैन है वहाँ पर आपका वहीं से ही आता है, लेकिन इसके बाद वो फेसलेस हो जाएगा। <clears throat> इसमें तीन साल का टाइम है। जैसा पहले भी मैंने कहा था, अगर आपका इनकम जो undisclosed income है वो कुछ भी हो सकता है, दस हज़ार हो, पचास हज़ार, कोई फर्क नहीं पड़ता उनको, पचास लाख भी हो सकता है। लेकिन पचास लाख के केस में अगर पचास लाख से ज़्यादा का केस आपका है तो वैसे केसेस में उनके पास दस साल का टाइमलाइन दिया गया है। और ये नोटिस तभी इशू हो सकता है जब इनके अप्रूवल्स, इनके लेयर सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया है कि ये नोटिस का नोटिस किस किस हालत में दी जा सकती है, आ, उसके लिए एक प्रोसेस और प्रोटोकॉल दिया गया है। इन जनरल जो नोटिस इशू होता है, या तो आपने रिटर्न फाइल किया उसमें गलती करी है, या आपने रिटर्न फाइल ही नहीं किया और Section 148 एक वन में जब आपको नोटिस मिलता है तो आप उसका नोटिस का रिप्लाई करके अपना रिटर्न फाइल कर सकते हैं, फिर उसका assessment जो है प्रोसेस स्टार्ट होगा। और सेक्शन एक सौ इक्यावन में जो है प्रॉपर तरीके से ये बताया गया है कि नोटिस असेसिंग ऑफिसर कैसे भेज सकता है, जो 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 आपका चार साल का जो फाइनेंशियल ईयर है, assessment year, उसके एंड होगा और उसमें हायर अप्रूवल जो है कमिश्नर पीसीआईटी का लगता है, तो पीसीआईटी के अप्रूवल के बाद ही ये जो है नोटिस भेजा जा सकता है। और जब भी आपको नोटिस मिलते हैं तो आपको पॉइंट वाइज इसका प्रॉपर एक रिप्लाई सबमिट करना होगा और रिप्लाई सबमिट करने के बाद आपको बताना होगा कि जो भी आपके ऊपर आरोप लगे हैं, चाहे वो कैपिटल गेन से रिलेटेड है, प्रॉपर्टी शेयर से रिलेटेड है, किसी से एडवांस डिपॉजिट आपने लिया था, लोन लिया हुआ था, लोन की इंटरेस्ट से रिलेटेड है, या कोई भी ऐसे इश्यूज हैं, तो आपको इन सारे इश्यूज के बारे में असेसिंग ऑफिसर को सेटिस्फाई कराना होगा, उनको रिप्लाई करना होगा। इस अब जो बात करते हैं who can issue notice, कौन नोटिस भेज सकता है आपको? असिस्टेंट कमिश्नर भेजेगा, डिप्टी कमिश्नर, ज्वाइंट कमिश्नर। लेकिन ये तीनों ही आपको नोटिस तभी भेज पाएंगे जब इनके पास प्रिंसिपल कमिश्नर का नोटिस होगा। छोटे सिटीज़ में कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स से भी अप्रूवल लेकर के ये लोग अपना जो है आपको नोटिस भेज सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रॉपर जो है प्रोसेस दिया है कि रीओपनिंग जो Section 148 में है उसमें कैसे किया जाएगा। अगर आप सब देखना चाहते हैं तो Union of India versus Ashish Agarwal जो 2022 में जजमेंट है उसमें काफ़ी सारी प्रोसेस, प्रोसीजर्स इन सबको बताया गया है। उन सबको बताया गया है कि जब भी आप नोटिस इशू करोगे तो आपके पास एक असेसिंग ऑफिसर को खुद चेक करना चाहिए। जो पहला स्टेप है, स्टेप वन में कि असेसिंग ऑफिसर को चेक करना चाहिए कि क्या जो उनको इन्फॉर्मेशन मिली है वो सही है। और दूसरा स्टेप जो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि आपको एक रीजन मिलना चाहिए, एक टाइम मिलना चाहिए, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड वो आपको मिलना चाहिए। और तीसरा जो है कि अगर आपको शो कॉज नोटिस आपको मिला है, आपने असेसिंग ऑफिसर से रिसीव कर लिया है, तो उसका रिप्लाई करना भी आपको बनता है। और स्टेप फोर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उसके आधार पर इनकम टैक्स ऑफिसर को उसके ऊपर अपना कंक्लूजन करके और एक ऑर्डर पास करना होता है, जो Section 148A क्लॉज डी में जो है उनको पास करनी होती है। और उसमें हो, हो सकता है कि वो प्रोसीडिंग अपना ड्रॉप कर दे और या आगे आपके रीअसेसमेंट के लिए वो रिकमेंड कर दे। ध्यान दीजिएगा, ये रीअसेसमेंट जो है आपका ऑनलाइन है, फेसलेस है, जैसा एक नॉर्मल स्क्रूटनी होता है। अब बात करते हैं कि जब भी कोई नोटिस आया था, हाउ टू रिप्लाई इट. एक बहुत बड़ा है कि रिप्लाई कैसे किया जाए। ये देखिए जनरल प्रोसेस नहीं है, ये बहुत फास्ट प्रोसेस होता है जिसमें आपको बहुत कम ही अपॉर्चुनिटीज मिलता है, क्योंकि डिपार्टमेंट के पास पहले से एक इनपुट होता है कि आपने कोई ना कोई evasion किया है या उनके पास एक रीजन ऑफ डाउट है कि उनको मिला है। तो बहुत ही प्रिसाइज, बहुत ही स्ट्रैटेजिक मैनर में इसको रिप्लाई करना होता है, अन्यथा आपका इनकम टैक्स ऑब्लिगेशन बढ़ जाएगा, आपके ऊपर डिमांड निकल जाएगा, फिर आपको अपील्स में और बाकी सब प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। जब अपील में जाएंगे तो आपको 20% डिपॉजिट भी करानी होगी। तो ध्यान दें, जब भी आपके पास 148 का जब आप रिप्लाई कर रहे हो तो एक एक्सपर्ट, एक प्रोफेशनल्स जिसकी एक्सपर्टाइज है, जो इस काम में डील करता है, उसको ही आप दें। और 30 दिन के अंदर आपको जो है मैक्सिमम रिप्लाई करनी होती है। आप बार बार इसमें जो है डेट नहीं ले सकते हैं, क्योंकि 148 बहुत ही शॉर्ट समरी प्रोसेस है चेक करने का। तो जब भी आप रिप्लाई करें तो रिप्लाई में पूरा फैक्ट दें, ताकि आपका ये जो फैक्ट है, जो जो आपको पता है, ताकि वो रिकॉर्ड में आए। रिकॉर्ड में आएगा तभी आपको इसका फ़ायदा होगा, क्योंकि आगे का जो प्रोसेस है, जब ये असेसमेंट होगी तो आपको इसमें और भी अपॉर्चुनिटीज मिलेगा। जैसे आपके एक्सपेंस है, आपके इनकम है, जहाँ जहाँ सवाल पूछा गया है, एक्सपेंस कई बार वो department मानती है कि ये बोगस एंट्री है तो उसको बतानी होगी। कई बार लायबिलिटी के पीछे पड़ जाते हैं, तो इन सब चीज़ों के बीच में आपको जो है टाइम रखना पड़ेगा। और अगर आपको लगता है कि नहीं ये तो इलॉजिकल notice है 148A का, तो आप स्टे प्रोसीडिंग जा सकते हैं जिसमें रिट पिटिशन वगैरह है, बट चांसेस रिट पिटिशन में बहुत कम है। तो इसलिए ज़रूरी यह है कि आप जो है जो जो department का जो प्रोसेस है उसको ही फॉलो करें। और डिसीजन जब आपके फेवर में नहीं आता है, reassessment आपका हो रहा है, तो आप इसको CIT appeal में चैलेंज कर सकते हैं और चैलेंज करने के बाद इसमें आपको डिपॉजिट करा के और फिर प्रोसेस करना होगा। अगर आप रिप्लाई नहीं करेंगे, ध्यान दीजिए, तो Income Tax Department के पास ये पावर है, ये अधिकार है कि वो इसको अपने हिसाब से एक बेस्ट जजमेंट के हिसाब से कैलकुलेट करके आपके इनकम को आपके ऊपर डिमांड निकाल करके आपको भेज दे। और जब भी 148 notice आए तो आप या तो देख लीजिए कि आपने रिटर्न नहीं फाइल किया है तो आप रिटर्न फाइल कर दे। रिटर्न फाइल करेंगे तो उसका एक जो है assessment अपने आप हो जाएगा और department देख लीजिए कि आपने कोई इनकम अवेट तो नहीं किया है, अवेट करी होगी, तो फिर आपके ऊपर वो उसके हिसाब से जो कार्रवाई है, जो पेनल्टी पेनल एक्शंस है, वो सारा जो है आपको उस पर मिल जाएगा। और जो सबसे बड़ी बात है कि Section 148 में जो 2021 के फाइनेंस एक्ट में ही इसको इंट्रोड्यूस किया गया है, तो बहुत सारे लोगों को इसकी अभी जानकारी भी नहीं है कि इसको कैसे हैंडल करना है। तो बहुत ही ड्यू केयर, बहुत एक्सपर्टाइज की यहाँ ज़रूरत पड़ती है, ताकि जब आप मान लो किसी भी समय आपका जो है डॉक्यूमेंटेशन या इस स्टेज पे आप सही से रिप्लाई नहीं भी कर पाते हो तो अपील स्टेज पे आपको बहुत सारी जो है समस्या इसमें होने वाली है। Section 148A या इनकम टैक्स का कोई भी notice आप पर रिसीव हुआ है, आपको लगता है कि आपको प्रोफेशनल कंसल्टेशन की ज़रूरत है, आप Corpbiz को संपर्क कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि इस तरह की वीडियो और भी आपको मिले। कोई भी सवाल आपको इनकम टैक्स से रिलेटेड या कॉर्पोरेट लॉ से रिलेटेड है तो आप हमारे चैनल पे कमेंट करें। खास करके इस वीडियो पे आप Section 148 का जो प्रोसीडिंग है उस पर उससे रिलेटेड कोई सवाल है तो आप कमेंट करिए, आपकी सहायता हम लोग करेंगे। अगर आपको कोई कंसर्न है आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं w dot corpbiz dot I O और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, thank you, जय हिंद।